हेलो, मैं परेज सौलंक के इंटरनेशनल एक्सपोर्ट इंपोर्ट ट्रेनर आज यह वीडियो में आपको बताऊंगा हाउ टू स्टार्ट एक्सपोर्ट इंपोर्ट बिजनेस इन इंडिया बहुत चारी ऑपोट्यूटी है यहाँ पे इंटरनेशनल बिजनेस में तो अगर आप एक्सपोर्ट करना चाहते हो तो आप एक्सपोर्ट कैसे कर सकते हो और इंपोर्ट करना चाहते हो तो इंपोर्ट कैसे कर सकते हो तो आप एक्सपोर्ट की बात करते हैं तो यहां पर जो में इंपोर्टन चीज आता है यहां पर फॉर टॉपिक्स है जैसे कि डोकुमेंटेशन लोजिस्टिक इंटरनेशनल मार्केटिंग और बैंकिंग तो यह चार टॉपिक आप जो है लर्न करना पड़ेगा कैसे कैसे होता है तो मैं आपको चारों के बारे में बताऊंगा कि कैसे कैसे क्या क्या आता है सबसे पहले हम बात करते हैं डोकुमेंटेशन की अगर आप एक्सपोर्ट बिजनेस टार्ट करना चाहते हो तो आपको कौनसे कौनसे डोक्यूमेंट लगेंगे तो एक्सपोर्ट बिजनेस में मेंली जो फॉरेंड ट्रेट पोलिस FTP इंडिया की जो फोरेंट्रेंट पोलिस है लाइक 2015-2020 उसमें जो मेंडेटरी डोक्यूमेंट है वो है लाइक IEC आपको सबसे पहले लगेगा IEC इंपोर्ट एक्सपोर्ट कॉर्ड लगेगा दूशना है GST जो GST कंपल सरी है एक्सपोर्ट करोगे आपको GST लेना कंपल सरी है तो आपको IEC चाहिए आपको GST चाहिए फिर एक थर्ड सर्टिपिकेट आता है उसको बोलते आर सीएमसी रजिस्टेशन कम मेंबर्शिप सर्टिफिकेट तो यह जो है कमपल सरी नहीं है बट आपको कही-कही प्रोड़क्त में जी एश्टी और दूसरे उसके चाहिए आपको है तो डदिपेंड रहता है रख पे आप अप कर रहे हो अप मचिन् 2 कोनसा प्पॉडग और जिसलिकर लग चविंग refresh रूजरा शब jij प्रमा और सब्सांब करना चाहते हो आप कौन जान आप लोकल साफमार करे हो और डुसरा काबे वाथ बदर्ड शुंद सब्सक्रिए में एक्सपोर्ट तो अमेरिका में है इस डिये का लाइसन्स आपको सब्सक्राइब करना है तो वहां का एक स्टांडर्ड करन दो जो लोग मंगते लेना पड़ेगा आपको ड्यम पी आपका जो प्लांट है यह आपकी इंत किसी और से ले रहे हो तो जो बन रहे हों का इसके पास वह राइसे सख्थ पहल सबना है और कही कंट्री में मांगते है आइस वो तो यह आइस व हो आपके पास रहे चाहिए और दूसरा दूकुमेंट से बहुत लुग दरते है फिर आता है इनोस आता है पाकिंग थासा यह जुर गोh है तो यह टेंशन वाली बात नहीं रही लसी वगर नहीं है तो एकूरेत डोक्यूम्न आपको बनाना जो आप परनेुयद करना चाहते हो तो आपको डोक 활 सिखना पड़ेगा आपको डोकotal में चाली I जो यहां परतकर जो यहांपे दोकमेंट मैं मास्टरी लेनी पड़ेगी सिख Арणीष में जो गढ़ी यहां पहले द drives स्याध्यों करना है तो बाहर का लिस्ट लेने का तो बहुत सारे तरीके है तो वहां से आपको आपके बायर मिल सकते हैं करना है है कि आपको बायर करना तो करना है क्या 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 चीज़े इसमें आती है तो वह पूरे आप सेख सकते हो कर सकते तो में इंपोरेटन चीज इसी आपका करने के लिए आपको चाहिए स्कील आपको अपने आपको डेवलोप करना पड़ेगा आपका नॉलेज आपको डेवलोप करना पड़ेगा तो यह जो है बायर कैसे फाइंड करना है तो बायर आप ओनलाइन ऑफलाइन और बहुत सारे वेज जहां से आपको बायर मिल सकते बट और सकते चीज़ है देखो हमें अन्हें आता तो हम सीख सकते हैं तो यह आप यह सीख सकता है पुरा कॉमिनिकेशन छिस्ट प्रोफेशनलीजनलिजम क्या है होसे क्या आप यर्ग को अंवाइयर के ओडर तुरूंत यसक्ते छो हमारा थर्ट टॉपिक है वह बैंकिंग बहुत सारे लोगों को क्वेरी रहती कि सर एक्सपोर्ट इंपोर्ट में पैसा डुपता है तो आपको पूरा राइट नौलज चाहिए देखो जैसे कि इतना बड़ा बिजनस हो रहा है तो कैसे होता होगा पहली बात तुम एडवांस में बिजनस करेंगे पैस कि अगर्वांत एकश् sẽ जाएगा तो नॉर्मल ट्राइक्शन है तो आपको आपको इंपोर्ट करिसा करवाना पड़ेगा और अदूसरा जो Park पैसा आयेगा पैसा जाएगा तो नॉर्म यहां से आपको और आप और सामनें चाप्राइशाए लाई मिल जाएगा आपा के रपको रास्ट कर जूँनना पड़ेगा उसमें आप पूरा लपक mesa है पूरा Martin tu हम यह हमारे ट्रेनिंग में भी सिखाते हैं like practically letter of credit जो है LC होता है वह मैं आपको देखे सिखाऊंगा इसका यह मतलब है इसमें rules and regulation ऐसे होते हैं इसमें ऐसे ऐसे आपको type करना पड़े होगा logistics सर हमें export को करना है बाहर भी बिल गया लेकिन यह goods यहां से वहां जाएगा कैसे तो वह जो goods आपको यहां से वहां बेजना है बड़ा बड़े उसमें आता है logistics तो यहां पर बीच में आता है सीए से custom house agent या freight for order या logistics agent जो आपको पूरा help करके देते तो logistics में क्या होता है हमारी फैक्टरी से goods को सामने बाहर की फैक्टरी या गोड़ान तक पहुंचाना यहां हमारे फैक्टरी से पॉर्ट तक गोड़ जाएगा पॉर्ट में उसका इस्टम क्लेंस होगा स्टफिंग बोलते है पॉर्ट या डॉक्स्ट फैक्टरी स्टफिंग वहां से लोकल ट्रांसपोर्ट होके वहां जाएगा आपने जो बाहरे उसके गोडाउन वहां फैक्टरी तक वह जाएगा तो लॉजिस्टिक में में इंपॉर्ट चीज परेजिंग कैसे करना है तो कितना कितना चाइजर लगता है तरी ये बैन किछ इए पयर्स कर सकते हो तो यह मैं इंपॉर्टन चीज़ और सबसे इंपॉर्टन चीज है गयर्मेंट benefit government हमको export करने के लिए benefits देती तो क्या-क्या benefit है जैसे कि M.E.I.S.A duty drawback है एपी सीजी है advance authorization है यह से हमको benefit मिलते है डिटेल में आप उस benefit का यूज करका pricing करोगे तो आपका price competitive रहेगा आप export कर सकते हो आप buy डून सकते हो आप export business start कर सकते हो मुझे बहुत सारी comments आ रही है कि sir आपके video से मुझे inspiration मिलती है बहुत अच्छा है thank you for that comment and जो बहुत चोड़ों देश की सेवा अच्छी बात देश की सेवा करना पर मेरा जो मेन है important है आपको help करना है देखो help करना है जितना में हो सके कहीं कमेंट करते कि sir आपने मेरे कोई comment का answer ने दिया आपको कोई भी query है तो यहाँ पे नीचे आप comment कर सकते हो और आप यह yes आप यह business कर सकते हो आप export कर सकते हो और मैं पहले बता दो आपको कि यहाँ पर मेहनत अच्छा लगेगा investment का मेरा और सब्सक्राइब करना पड़ेगा देखो और शुरुवात में आपको भी business करतो तो शुरुमें मेहनत रहता ही है तो ऐसा एक दिन का business नहीं आज किया कोई बहुत जादूगर है मैं आपको पड़ाओंगा how to find buyers और कैसे सब पूरा चीज में यहाँ पर में खुद पढ़ाता हूँ expert faculty भी रहते है right guidance right person से चाहते हो ताप हमारा training जोइन कर सकते हो और कुछ भी करिए आपको इंपोर्ट एक्सपोर्ट के रिगार्डिंग तो यहाँ पर comment किजिए और आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो लाइक किजिए शेयर किजिए कर comment किजिए और भी लोगों को यह शेयर किजिए उससे भी अच्छा और राइट हुआ